UJJAIN के थाना जीवाजीगंज क्षेत्र में बगलामुखी मंदिर में चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया है। वहीं चोरों ने मूर्ति के ऊपर लगे हुए गहने और कुछ नकदी लेकर रफूचक्कर हो गए। वहीं मंदिर के पुजारी ने जानकारी देते हुए बताया कि मंदिर की मूर्ति में चढ़े हुए सारे गहने और नकदी चोर लेकर रफूचक्कर हो गए। वहीं पूरी घटना मंदिर में लगे सी सी टी वी में कैद हो गई। हालांकि पुलिस ने पूरे मामले में प्रकरण पंजीबद्ध कर चोरों की तलाश शुरू कर दी है।
अरे सबसे पहले तो मैं आप लोगों के माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि इतना पवित्र स्थल, इतना तीर्थ स्थल जहाँ पर लोग भक्ति भाव की भावना लेकर पुण्य कर्म करने आते हैं, वहाँ पर ऐसी दूषित और ऐसी गंदी भावना लेकर भी लोग आते हैं कि जो माता जी के ऊपर चढ़ाए हुए श्रृंगार को, माता जी के ऊपर चढ़ाए हुए गहनों को चुरा कर ले गए। हमें इतना बेहद दुख है। माता जी का श्रृंगार हुआ था और उनका जो एक मुकुट था चांदी का, उनके करीब वो साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम का। उसके बाद उनके सो सारे गहने, जो गले का हार, कंगन, बिछुड़ी वगैरह और जो भी थाली में पैसे वैसे श्रृंगार सामग्री सारी वो चोर चोरी करके ले गया। चूँकि यहाँ पर कैमरे लगे हुए हैं और क्लोज सर्किट टी वी में वो रिकॉर्ड हो गया, लेकिन कोरोना काल चल रहा, हर व्यक्ति मास्क लगा के था, वो भी काफ़ी कुछ चेहरा बांधे हुए था, तो शिनाख्त तो नहीं हो पाई, लेकिन वो दिख रहा है कि वो माता जी के शरीर से सारे गहने उतार रहा है, उतार के लेकर के वो भाग गया। आ, करीब मुकुट है साढ़े चार सौ ग्राम के आसपास का, जो समझ लीजिए आप पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये, पैंतीस हज़ार तीस से पैंतीस हज़ार रुपये का तो मुकुट ही है। बाकी दूसरे गहने दस एक हज़ार रुपये के उनके हार, कंगन वगैरह ये सारे, और थोड़ी बहुत दक्षिणा वगैरह और उनके गहने हैं। अभी अनुमानित हम मन बता सकते हैं कि पचास से पचहत्तर हज़ार रुपये के गहने उनके वो चुरा कर ले गए। हमने जीवाजीगंज थाने में शिकायत भी की, पुलिस वहाँ से आई, पुलिस ने पूरी तहकीकात की, देखा, परखा। हमने उनको जो क्लोज सर्किट टी वी का हमारा रिकॉर्डिंग का वीडियो है वो भी दिया, हम आपको भी देंगे वो, लेकिन अभी तक कोई पता नहीं चला। तो हमें थोड़ा सा लग रहा है कि पुलिस कार्रवाई इसमें तीव्र होनी चाहिए, पता करना चाहिए, और इस तरीके की घटनाओं से बड़ा क्षोभ है हमें और दुख है।